जिससे लॉक खुल जाता है। फैंग के देखने से पहले वांग लैपटॉप उसके बैग में रख देती है। जब फैंग टेबल पर खाना लाता है तो वांग उससे पूछती है कि उसने फोल्डर में क्या रखा है। फैंग वांग को ऐसे ही किसी की भी चीज को देखने के लिए मना करता है। इसके बाद हम वापस से स्टोरी में आ जाते हैं जहां जुआन वापस अपनी गर्लफ्रेंड के पास आ गया था। जब वो खाना खा रहा होता है तो वो अपनी गर्लफ्रेंड को पैसे देता है और कहता है वो जल्दी ही उसके पिता से शादी की बात करेगा, जिससे दोनों ही बहुत खुश होते हैं। इसके बाद हम जुआन को थिएटर में देखते हैं जहां वो अब भी साइड में ही खड़ा था। वो सोच रहा था कि उसकी मांगी हुई विश कब पूरी होगी। तभी वो देखता है उसका सीनियर नीचे गिर जाता है, जिससे उसे वहां से ले जाया जाता है। अब सीनियर को चोट लगने की वजह से जुआन को मौका मिल जाता है। दरअसल ये मौका जुआन को उसके दोस्त की वजह से मिला होता है, जिससे वो खुश होता है। उस दिन उसका दोस्त इसके पास आता है और साथ ड्रिंक के लिए पूछता है और फिर ड्रिंक करते वक्त जुआन का दोस्त उससे कहता है कि वो एक बहुत अच्छा एक्टर बनेगा क्योंकि वो बहुत अच्छा दिखता है। इससे जुआन को बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कुछ समय बाद ही वो सोचने लगता है कि जब उसका सीनियर ठीक हो जाएगा तब उसे हटना होगा, और होता भी ऐसा ही है। एक दिन इसका सीनियर वापस आ जाता है। इसके बाद जुआन कई जगह पर जाता है एक्टिंग करने, लेकिन कोई भी उसे मौका नहीं देता और जो मौका देते हैं वो उसे ना तो पूरे पैसे देते हैं और देते हैं तो फेंक कर पैसे देते हैं। जुआन अपनी जिंदगी से बहुत ज्यादा परेशान हो चुका था। जब वो रोड पर आता है तो उसे इतना गुस्सा आता है वो रोड पर ही लगे पोस्टर को फाड़ने लगता है। इसके बाद हम जुआन को उसके दोस्त के साथ देखते हैं जो उसे बताता है कि उसे कुछ फिल्म्स का ऑफर आया था, इसलिए वो जुआन को भेजता है। अब जुआन स्टार फिल्म्स कंपनी में जाता है अच्छे से रेडी होकर। जब उसका ऑडिशन होता है तो उसे कुछ बोलने से पहले ही रिजेक्ट कर दिया जाता है। जुआन को कुछ भी समझ नहीं आता, वो बुरी तरह से टूट जाता है क्योंकि वो कितनी भी कोशिश कर ले वो हमेशा फेल हो जाता है। इससे गुस्सा होकर वो सीधा उसी लेडी के पास आ जाता है जिसने पहली बार उसे थिएटर में परफॉर्म करने का मौका दिया था। इस बार वो उससे कहता है कि उसे हमेशा के लिए सक्सेस चाहिए, जिसके बदले में वो लेडी उससे उसकी सबसे कीमती चीज मांगती है। जुआन कहता है अब उसके पास कुछ नहीं है। वो कहती है कि वो कीमती होना चाहिए चाहे कोई भी हो। जुआन को सबसे पहले अपनी गर्लफ्रेंड की याद आती है और फिर अपने दोस्त की जिसने हमेशा उसकी मदद की थी, लेकिन जुआन अपने दोस्त के बदले सक्सेस मांगता है। इसके कुछ समय बाद ही जुआन को एक फिल्म कंपनी से एक कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है और धीरे धीरे जुआन एक बहुत बड़ा स्टार बन जाता है। लेकिन जुआन हमेशा अपने दोस्त के बारे में सोचता है। एक दिन जब वो कहीं जा रहा होता है तो वो अपने दोस्त को देखता है जो बहुत ज्यादा गरीब हो चुका था और वो उसके पास अपनी गाड़ी लाता है जिसे वो पैदल ही चलाया करता था। वो जुआन से पूछता है क्या उसे कहीं जाना है? जुआन कहता है हाँ। फिर वो उसकी गाड़ी में बैठ जाता है। जुआन को उसके लिए बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था क्योंकि उसने नहीं सोचा था उसके साथ ऐसा होगा। जाते समय वो उसे बहुत थोड़े ज्यादा पैसे दे देता है, लेकिन जुआन का दोस्त मना करता है, लेकिन जुआन उसे रखने को कहता है। जब उसका दोस्त जा रहा था तो जुआन उसके बारे में सोचने लगता है कि कैसे उसने हमेशा उसकी मदद की और वो हमेशा कहा करता था कि वो एक दिन बहुत बड़ा स्टार बनेगा और आज जुआन की वजह से उसकी जिंदगी खराब हो गई। जुआन अपने दोस्त से इमोशनल होकर धीरे से कहता है, मुझे माफ कर देना। इसके बाद हमें एक साल बाद का समय दिखाया जाता है, जहां हम जुआन को देखते हैं जो एक बहुत बड़ा स्टार बन चुका था, इसलिए डायरेक्टर की बेटी जांग उसे पसंद करने लगी थी, इसलिए दोनों साथ बैठकर खाना खाते हैं। इसके बाद जुआन अपनी गर्लफ्रेंड को देखने जाता है जो अब भी एक छोटी सी शॉप में काम करती थी। जुआन उसे दूर से देखता है क्योंकि उसके बॉस ने यानी जांग के पिता ने उसे इस जगह आने से मना किया था। लेकिन रात को जुआन उसकी गर्लफ्रेंड के साथ ही सोता है, लेकिन वो उससे कुछ भी बात नहीं करता। इसके बाद जब अगले दिन जुआन बैठा था तो उसके पास जांग आती है। वहीं दूर खड़े दो वर्कर बात कर रहे थे कि जुआन को कुछ भी नहीं आता, वो बस डायरेक्टर की बेटी की वजह से वहाँ तक पहुँचा है। जुआन ये सुन लेता है लेकिन कुछ कहता नहीं। जुआन जब जांग के साथ बाहर था तो जांग उससे कहती है कि एक नए रोल के लिए ऑडिशन होने वाले हैं, अगर उसे वो करना है तो वो अपने पिता से बात कर सकती है। लेकिन जुआन अपनी मेहनत से बड़ा स्टार बनना चाहता था, इसलिए वो उसे मना करके वहाँ से चला जाता है। इसके बाद जुआन को पता चलता है कि स्टार फिल्म कंपनी ने लास्ट मिनट पर एक्टर को चेंज कर दिया है, जिससे उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। मतलब यही था कि जुआन कितनी भी कोशिश करे उसे हार ही मिलती है हमेशा। इसके बाद जुआन घर पर लंच करने जाता है, जहां उसकी गर्लफ्रेंड उसके लिए बहुत अच्छे से खाना लाती है। जुआन उसे बताता है कि वो चाहे जो भी कर ले लेकिन कुछ भी नहीं बदलता। जब उसकी गर्लफ्रेंड उससे कहती है कि वो हमेशा उसके साथ है तो जुआन उसके ऊपर ही गुस्सा हो जाता है और उसे कहता है कि वो ऐसी जिंदगी नहीं जीना चाहता और वहाँ से उस लेडी के पास चला जाता है और उससे कहता है कि वो चाहता है कि वो सब उसे मिल जाए। वो लेडी उससे कहती है कि इस बार वो क्या देना चाहता है, तो जुआन अपनी गर्लफ्रेंड को, जो कि उससे इस दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार करती थी, उसे दे देता है। वो लेडी उससे कहती भी है एक बार चले गई वो तो कभी नहीं आएगी, लेकिन जुआन नहीं रुकता और अब उसकी विश पूरी हो जाती है। जुआन बुरी तरह डरा और सहमा अपनी गर्लफ्रेंड को देखने के लिए भागकर उसके पास आता है और देखता है कि वो वहीं बैठी थी। दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत खुश होते हैं, लेकिन अगले ही पल वो गरीब हो जाती है। इसके बाद जुआन बहुत रोता है। जुआन के पास सब सब कुछ था जो वो चाहता था, लेकिन उसके पास उसकी गर्लफ्रेंड जो हमेशा उसका इंतजार करा करती थी वो नहीं थी, इसलिए जुआन बहुत ज्यादा टूट जाता है। एक दिन जुआन उस लेडी के एड्रेस पर जाता है, लेकिन अब वहाँ कुछ नहीं था, वो जगह बंद कर दी गई थी। इसके बाद वो उसकी गर्लफ्रेंड की छोटी सी शॉप पर जाता है, लेकिन उसे वो कहीं नहीं मिलती। तभी वो वहाँ काम कर रहे आदमियों से पूछता है तो वो बताते हैं कि वो उसकी भतीजी है और वो अभी अपने घर गई है। जुआन घर जाकर उसके लिए लेटर लिखता है और अपने सपनों की दुनिया में चला जाता है, जहाँ दोनों बहुत खुश थे। तभी हमें एक गोली की आवाज आती है और जुआन मर जाता है। जिसके बाद वहाँ हम वांग और फैंग को देखते हैं। वांग हमें बताती है कि, कि इस कहानी से हम ये सीखते हैं कि इंसान हमेशा चाहता है उसे सब कुछ मिल जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं। हमें उस चीज में खुश रहना चाहिए जो हमें मिली है। इसके बाद वांग फैंग को लेकर एक घर की तरफ जाती है, जहां अंदर वो अकेला जाना चाहती। अंदर जाने पर वांग को जुआन दिखता है, यानी वही कहानी वाला लड़का। वांग यहाँ से अपनी एक स्टोरी बनाती है कि एक समय था जब उसने उसकी बहुत ज्यादा मदद की थी, लेकिन समय के साथ वो भी बदल गया और वांग उसे छोड़कर चली गई थी। वहीं बाहर फैंग जब गाड़ी के पास था तो उसके पास से कुछ लड़कियां बातें करते हुए जाती हैं कि उस घर में जुआन नाम का सिंगर रहता था। फैंग फिर नेट पर सर्च भी करता है तो उसे पता चलता है कि वो अब मर चुका है और वांग भी वापस आ जाती है। वो काफी उदास थी, इसलिए वो फैंग को अपनी कहानी सुनाती है। वांग बताती है कि बहुत समय पहले जब वो बहुत मासूम हुआ करती थी तब उसे एक लड़का मिला जो हमेशा उसकी मदद किया करता था। वो बहुत अच्छा था, लेकिन एक दिन सब बदल गया जब वो रिजेक्ट हो गया था। उसे कामयाब होने का भूत सवार हो गया था। साथ ही वो दूसरी लड़कियों को भी घर पर लाने लगा और कुछ समय बाद ही उसने वांग को जाने को कह दिया। ये सब वांग के लिए एक बुरे सपने के जैसा था। इसके बाद हम वांग को देखते हैं जिसे उस घर से एक पेन ड्राइव मिला था। वांग उसे देखती है जिसमें जुआन बता रहा था उसे कैंसर है और वो जल्दी ही मर जाएगा, इसलिए वो उसे माफी मांगना चाहता है। ये देखकर वांग की आंखों में आंसू आ जाते हैं और जब फैंग कुछ लेकर वापस आता है तो वो वांग को बारिश में भीगते हुए देखता है। उसे अच्छा महसूस नहीं हो रहा था क्योंकि वांग दुखी थी। इसके बाद वांग और फैंग एक होटल में रुकने के लिए जा रहे होते हैं। तभी फैंग वांग से कहता है कि उसका रूम ईस्ट की तरफ है, इसलिए उसके साथ कुछ बुरा हो सकता है, इसलिए वो रूम एक्सचेंज कर सकते हैं। लेकिन वांग ऐसा नहीं करती। अब दोनों लिफ्ट में चले जाते हैं, जहां लिफ्ट ऊपर जाने की बजाय नीचे जाने लगती है, जिससे वांग डरती है। तो फैंग कहता है कि किसी ने नीचे का बटन दबाया होगा और जब बी वन में लिफ्ट खुलती है तो वांग देखती है वहाँ कोई नहीं था। साथ ही वो जगह बहुत शांत थी। तभी फैंग उसे बताने लगता है कि घर में जाते ही टीवी चालू करना तेज आवाज में, ताकि नेगेटिव एनर्जी खत्म हो सके। अब बेटू खुलता है और वहाँ भी बिल्कुल शांति थी और ऊपर से फैंग भी उसे डराए जा रहा था, जिससे वांग और डर जाती है। अब लिफ्ट बी थ्री में जाती है तो वांग कहती है अब और कितना नीचे जाएगी लिफ्ट। तभी फैंग उससे कहता है वो घर में जाकर जितना हो सके उतना शोर करे जिससे डर खत्म हो जाएगा। तभी बी थ्री का दरवाजा खुलता है और वहाँ कोई भी नहीं था, लेकिन जब लिफ्ट बंद होने लगती है तभी किसी का हाथ आता है और वांग डर जाती है, लेकिन ये एक सफाई कर्मचारी था। फैंग अब भी उसे डरा ही रहा था तो वांग उसे चुप होने को कहती है। इसके बाद रात को वांग को नींद नहीं आती तो वो बहुत ज्यादा ड्रिंक कर लेती है, जिस वजह से वो बाथ टब में गिरकर बेहोश हो जाती है। जब फैंग वहाँ आता है तो उसे जल्दी से हॉस्पिटल लेकर जाता है, जहाँ पूरे रास्ते उसने वांग को अपने सीने से लगा रखा था। कुछ समय बाद ही वांग को होश आ जाता है। फैंग वांग को और परेशान नहीं करना चाहता था, इसलिए वो कंपनी को रिजाइन लेटर दे देता है और ये बात वो वांग को भी बता देता है और अलविदा कहकर वहाँ से चला जाता है। साथ ही उसने रिकॉर्डर भी वहीं रख दिया था। जाते हुए फैंग कहता है वांग मैं भी आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ। इसके बाद वांग को एक आदमी होटल छोड़ता है, उसे फैंग ने ही भेजा होता है। साथ ही उसके लिए खाना भी रखा होता है और अब वो फैंग की कहानी सुनती है जो उसने रिकॉर्ड की थी। कहानी शुरू होती है फैंग बताता है कि वो बचपन से एक डरपोक बच्चा था, भले ही वो पढ़ने में अच्छा था। एक दिन क्लास में एक नए लड़के का एडमिशन हुआ जो अमीर था। फैंग क्लास में उसे देखता है और तभी वो भी उसे देखता है। लंच टाइम में वो फैंग के पास आता है, लेकिन वो उससे बात नहीं करता और चला जाता है। इसके बाद उनकी मैम उन्हें मिलिट्री के लिए भेजती है जहां उनकी ट्रेनिंग होनी थी, लेकिन फैंग को यहाँ भी चोट लग जाती है और यहीं उसकी दोस्ती उस लड़के से हो जाती है। धीरे धीरे वो साथ रहने लगते हैं, पढ़ते हैं और अच्छे दोस्त बन जाते हैं। लेकिन इस कारण फैंग को बहुत ज्यादा डांट भी लगती है क्योंकि उसके नंबर्स अब कम आने लगे थे। रात को फैंग रूम में होता है, तभी वहाँ हे बाई जो कि उसका दोस्त था वो आ जाता है। फैंग भी चुपके से उसके साथ निकल जाता है। जब वो एक जगह खाना खा रहे थे तभी दोनों अपने फ्यूचर के लिए एक लिस्ट बनाते हैं, वो आगे क्या करेंगे, जैसे वो बाईसाइकिलिंग करेंगे, साथ ही ड्रिंक करेंगे और बहुत सारा मजा करेंगे। इसके बाद हम हे बाई को देखते हैं जो समुद्र किनारे बैठा था और बहुत दुखी लग रहा था। वो नोटबुक के एक पेज को फाड़ कर फेंक देता है। आगे फैंग बताता है कि वो पढ़ाई में वापस से मेहनत करने लगा ताकि वो अच्छे नंबर्स ला सके, लेकिन हे बाई स्कूल नहीं आ रहा था। लेकिन एक दिन स्कूल में पुलिस आई और उसे पता चला हे बाई की किसी एक्सीडेंट में मौत हो गई है, जिससे फैंग बहुत ज्यादा दुखी हो जाता है। वो उसके फ्यूनरल में भी जाता है जहाँ हे बाई की मॉम उसे एक आई पॉड देती है जिससे वो हमेशा गाने सुना करता था। वो बताती है कि हे बाई हमेशा उसकी ही बातें करता रहता था। इसके बाद से फैंग अच्छे से तो पढ़ने लगता है, लेकिन वो हमेशा उदास रहा करता था। रात को उसे ऐसा लगता था जैसे हे बाई उसे बुलाने आएगा। एक दिन फैंग ने वो पेज देखा जिस पर उन दोनों ने अपनी विश लिखी थी। फैंग अपने दोस्त से कहता है कि वो अब सभी विश को पूरा करेगा। फैंग वो सब कुछ करता है जो उसमें लिखा था। वो बाइसाइकिलिंग करता है, ड्रिंक करता है और समुद्र किनारे जाकर हे बाई को आवाज भी लगाता है, उससे बातें करता है। अब फैंग एक इंसान की नहीं दो इंसानों की जिंदगी जीता है। जो हे बाई करना चाहता था वो सभी चीजें करता है। दरअसल फैंग वांग के पास भी इसीलिए आया था क्योंकि हे बाई ये चाहता था वो उसके नॉवेल्स पढ़ता था, वो उसका फैन था, इसलिए उसने वो इंटरव्यू दिया था। अब वांग को भी सब कुछ पता चल गया था। वो भी समुद्र किनारे आ जाती है फैंग के पास और फैंग वापस से वांग के पास वापस आ जाता है, लेकिन वो खुद से कहता है कि वो वापस क्यों आ गया। कंपनी वाले भी कॉल करके कहते हैं कि वो सब कुछ कर सकता है, उन्हें उस पर भरोसा है। वो ये भी बताते हैं कि वो तो दो या तीन दिन में ही वापस आ गए थे। तभी वहाँ वांग आ जाती है और दोनों कार में जाकर बैठ जाते हैं और फैंग वांग से कहता है कि वो घर के लिए आती थी या सिर्फ जुआन से मिलने। वांग कहती है सबकी अपनी यादें होती हैं। तो फैंग उसे देखता है और उसके करीब जाने लगता है और उसकी सीट बेल्ट उसे लगाता है और कहता है पास्ट को भूलते हैं और आगे बढ़ते हैं। अब दोनों किसी रेस्टोरेंट के लिए निकल जाते हैं। रास्ते में जब वो जा रहे थे तो वांग फैंग से पूछती है कि क्या उसने टिकट खरीदी। दरअसल वांग को उसके फादर के डेथ डे के लिए जाना था और जिस जगह उन्हें जाना था यानी हनान सिटी, वहाँ सिर्फ बोट ही जा सकती थी। अब छह सौ युआन की फैंग टिकट ले लेता है। इसके बाद वो वहीं एक रेस्टोरेंट में खाना खाते हैं। यहाँ वांग को अच्छा लग रहा था तो फैंग रिकॉर्डर निकाल लेता है। वांग उसे वापस रखने को कहती है।
और कहती है उसके फादर की डेथ नहीं हुई है। फैंग गुस्से से जाकर कार में बैठ जाता है और वांग से कहता है पेट्रोल फुल करवा के वो दोनों अलग हो जाएंगे। लेकिन जब फैंग कार स्टार्ट करता है तो कार में से धुआं निकलने लगता है और दोनों एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं। वांग किसी को कॉल करती है और एक गाड़ी उन्हें ले जाती है। इसके बाद हम वांग को झूले पर देखते हैं जहां उसकी आंटी उसके पास आती है और यही वांग के फादर भी थे जिन्हें कोई बीमारी थी। इसके बाद वांग की आंटी फैंग को मार्केट चलने को कहती है तो वांग भी उनके साथ आ जाती है। मार्केट में फैंग वांग के हाथ पर एक बैलून बांध देता है और जब वो जा रही थी वो उसे बड़े प्यार से देख रहा था। वांग उसे पलट कर देखती भी है। वांग की आंटी ये सब देख रही थी, यानी फैंग कहीं ना कहीं वांग को पसंद करने लगा था। इसके बाद ये लोग रात को बहुत अच्छा खाना बनाते हैं और यहाँ फैंग बहुत ज्यादा ड्रिंक कर लेता है और वांग को बताता है कि उसे उस पर इसलिए गुस्सा आया था क्योंकि उसने किसी बड़े को खिलाया है घर में। वो बताता है कि जब वो छोटा था वो उसकी दादी के साथ सो रहा था, लेकिन उसे पंखा चलाना था। उसकी दादी ने उसे मना किया था पंखा चलाने से, लेकिन उन्होंने उसके लिए वो चला दिया। लेकिन अगले दिन ही उनकी तबीयत खराब हो गई थी और उन्हें निमोनिया हो गया, जिस वजह से उनकी डेथ हो गई। फैंग बातें करते करते वांग के करीब आ जाता है और उसे किस कर लेता है। सुबह वांग उसे बहुत तेज गाने चलाकर उठा देती है। फैंग वांग से पूछता है क्या उसने रात को कुछ किया था। वांग मना कर देती है। फिर दोनों कार में बैठते हैं। वांग फैंग को एक डेयर देती है और कहती है अगर वो समुन्द्र में जाकर स्विमिंग करेगा तो वो पूरी स्टोरी तीन दिन में खत्म कर देगी। इसलिए दोनों समुन्द्र के किनारे जाते हैं और ये वही सीन है जो हमने ड्रामा की शुरुआत में देखा था। फैंग समुन्द्र में जाकर वांग की तरफ देखता है और स्विम करता ही नहीं है। वो शर्ट पहनकर वापस बाहर आ जाता है और वांग उसे देख रही होती है। फिर दोनों समुन्द्र के किनारे आकर बैठ जाते हैं। वांग को लग रहा था कि फैंग को रात को जो हुआ सब जानता है और वो नाटक कर रहा है। तभी फैंग उससे कहता है कि उसके पिता बीमार है क्या। फिर वांग अपनी कहानी बताती है कि जब वो छोटी थी तब उसके माता पिता उससे मिलने आते थे और उसके पिता को भूलने की बीमारी थी और फिर उसकी मॉम की डेथ हो गई। उसके पास कोई नहीं था। जब उसकी मासी ने उसे पाला, लेकिन कुछ ही टाइम पहले उसे फोन आया कि उसके फादर की हालत खराब है और ये वही दिन था जब फैंग वांग के पास आया था। वांग किंग घाई नहीं जाना चाहती थी, इसलिए उसने फैंग से इतनी दूर आने को कहा कार से ताकि वो मना कर दे, लेकिन फैंग ने उसकी हर बात मानी और उसे यहाँ ले आया। जब दोनों घर वापस जाते हैं तो देखते हैं वांग की आंटी डेट पर जा रही थी, जिससे वो हैरान होती है। इसलिए दोनों को ही अब वहाँ अकेला रहना था। इसके बाद जब वांग एक जगह बैठी थी तो वहाँ फैंग आ जाता है जो अभी नहा कर आया था और अपने बालों को टॉवल से साफ कर रहा था, लेकिन वो सही से नहीं कर रहा था, इसलिए वांग उसे टॉवल ले लेती है और खुद उसके बाल साफ करती है। तभी दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं और दूर हो जाते हैं। इसके बाद वांग फैंग को एक कहानी सुनाती है। इस कहानी की शुरुआत में हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम जुआन था। जुआन बहुत ज्यादा इंट्रोवर्ट थी। जुआन को हमेशा ही सपने परेशान करते थे क्योंकि उसके साथ क्या सपने में हो रहा है और क्या हकीकत में पता ही नहीं चलता था। जैसे किसी बोतल का ढक्कन उसने सपने में खोला तो उसे वो हकीकत में खुला हुआ मिलता है। इसके बाद हम देखते हैं कि जुआन बीमार थी।
उसे सर्दी लग गई थी। तभी उसे एक डिलीवरी मैन दवाई देने आता है जो कि उसने मंगाई ही नहीं थी। इससे जुआन हैरान होती है। तभी फैंग वांग को बीच में रोकता है और कहता है कि उसकी कहानी में एक ही लड़की क्यों? वांग कहती है इससे वो कैरेक्टर स्पेशल बनता है। आगे हम जुआन को देखते हैं जो अपार्टमेंट में नीचे ही सो गई थी। एक गार्ड आकर उससे कहता है कि लिफ्ट ठीक हो गई है, वो जा सकती है। तभी वहाँ एक लड़का आता है और जुआन को उसके रूम में ले जाता है। जुआन को ये सपना लगता है। इसके बाद वो एक रेस्टोरेंट में खाना खा रही थी। उसे वहाँ वही लड़का दिखता है जो उसके सामने बैठ जाता है और वही उसका बिल भी पे कर देता है, लेकिन कुछ बोलता नहीं। तभी जुआन को उसकी दोस्त का कॉल आता है और वो लड़का गायब हो जाता है, लेकिन जुआन को वो अच्छा लगता है। वो आज खुश होती है। फैंग वांग से कहता है कि वो लड़का जिसे सब देख भी सकते हैं और कभी नहीं देख सकते हैं, ऐसा क्यों? वांग कहती है क्योंकि ये एक सपना है। इसके बाद हमें उसी कहानी को ब्लैक एंड व्हाइट दिखाया जाता है जहां जुआन लिफ्ट में आ जाती है और वो लड़का बाहर खड़ा था और उसके हाथ में कुछ था जिसमें एक दिन चार घंटे और पैंतीस मिनट का टाइमर चल रहा था। इसके बाद हम जुआन को देखते हैं जो बाहर से आती है तो उसे वही ब्लैक कपड़ों वाला लड़का मिलता है, इसलिए वो उससे पूछती है क्या वो वहीं रहता है, लेकिन वो कुछ बोलता नहीं। इसलिए जुआन उसे उसके साथ डिनर करने को पूछती है और फिर दोनों साथ में डिनर करते हैं। जब वो लड़का जुआन का कमरा देख ही रहा था कि वो उसका एक कपड़ा उठा लेता है, जिसे जब जुआन लेने आती है तो वो उसे छूती है और कहती है कि उसका हाथ काफी ज्यादा ठंडा है। जुआन उसे कल भी साथ डिनर करने को कहती है। अगले दिन जुआन बहुत खुश होती है क्योंकि वो उस लड़के के साथ दोबारा खाना खाने वाली थी। जब रात को वो आती है तो वो उस लड़के के साथ मिलकर खाना बनाती है, लेकिन वो लड़का कुछ बोलता नहीं। जुआन आज अपने बचपन की फेवरेट डिश खाना चाहती थी और वो लड़का बिल्कुल वैसे ही इस डिश को बना देता है। जब जुआन उसे खाती है तो वो बिल्कुल वैसा बना था जैसा उसने बचपन में खाया था। वहीं हमें पता चलता है जो लड़का उसके पास आया था वो टाइम और स्पेस का इंस्पेक्टर था। तभी फैंग वांग को रोकता है और उससे कहता है उसकी स्टोरी में हमेशा बैड एंडिंग ही क्यों होती है, वो उस कहानी को और अच्छा बना सकती है, इसलिए वांग उसी से पूछ लेती है। तो फैंग उसे आगे की कहानी बताता है। अब हम जुआन को देखते हैं जो ऑफिस में सोच रही थी कि आज क्या बनाए। रात को फिर से वो उसी लड़के के साथ डिनर करती है और इस दौरान दोनों बहुत करीब आ जाते हैं और आज वो स्पेस इंस्पेक्टर जुआन से बोलता है। पहले तो जुआन हैरान होती है। वो इंस्पेक्टर जुआन को बताता है कि वो स्पेस टाइम इंस्पेक्टर है और वो उसकी आत्मा लेने आया था, लेकिन वो उसे बहुत अकेली लगी, इसलिए उसने उसकी मदद की, उसकी देखभाल की और उसे भी उसके साथ रहना अच्छा लगने लगा। लेकिन वो टाइम इंस्पेक्टर जुआन को नहीं मारता और अपनी आजादी को सेक्रीफाइस कर देता है। वहीं हम वांग को देखते हैं जो यहाँ तक कहानी सुनाकर दूर जाकर खड़ी हो जाती है। तभी फैंग उसके पास आता है और उसे बताता है कि उसे कल रात क्या हुआ था, सब याद है। और फिर वो वांग को गले लगा लेता है और कहता है कि वो कुछ दिन और उसके साथ रहना चाहता है। वहीं हम कहानी में आगे देखते हैं कि टाइम इंस्पेक्टर अपनी जगह किसी और को दे देता है और खुद एक आम इंसान बनकर जुआन के पास आ जाता है। जो कहानी अब तक ब्लैक एंड व्हाइट चल रही थी उसमें फिर से कलर्स आ जाते हैं और इस कहानी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। वहीं जब वांग अपने रूम में जा रही होती है तो फैंग उसे रोकता है और दोनों किस करते हैं। फिर वांग उसे उसके रूम में जाने को कहती है। फैंग के जाने के बाद वांग सोचती है कि उसने कुछ दिन साथ रहने को क्यों कहा। इसके बाद हम अगले दिन का सीन देखते हैं जहां उससे कंपनी से कॉल आता है और वो उससे बात कर ही रहा था कि वो देखता है वांग एक छोटे बच्चे से लड़ने लगी थी। फैंग जल्दी से जाकर उसे दूर करता है। इसके बाद जब वो एक शॉप पर थे तो वांग एक लॉलीपॉप ले लेती है और उसे खाते हुए बोलती है कि उसका टेस्ट बिल्कुल अंगूर की तरह है। वांग सोचती है कि वो कुछ बोलेगा लेकिन फैंग कुछ नहीं बोलता तो वो दूर चली जाती है और दूर से फैंग को देखती है जिससे कोई लेडी बात कर रही थी। उन्हें देखकर वांग के मन में अलग अलग ख्याल आते हैं, जैसे फैंग उस लड़की को शादी के लिए प्रपोज कर रहा है और वो वांग को छोड़कर जा रहा है। इससे वांग को बहुत गुस्सा आ जाता है। जब फैंग उसके पास आता है तो स्टोरी की बात करता है तो वो उसकी बात नहीं सुनती और एक रूम में चले जाती है। शाम को जब वांग बाहर आती है तो फैंग उसके पास आता है लेकिन वांग अब भी उससे अच्छे से बात नहीं करती। फैंग उससे कहता है कि बुक पब्लिश होने के बाद वो एक नई जिंदगी शुरू करेगा। वांग कहती है यही अच्छा रहेगा और बिना कुछ बोले वहाँ से चले जाती है। उसके जाने के बाद फैंग खुद से ही कहता है कि वो उसी के बारे में सोचता है हमेशा और उसके साथ नई जिंदगी शुरू करना चाहता है और फिर खुद पर ही गुस्सा करता है कि काश वो वांग को ये बोल पाता। इसके बाद फैंग वांग को आवाज लगाने लगता है, मैसेज करता है, दरवाजा बजाता है। वांग की आंटी भी वहाँ आती है लेकिन वांग कुछ नहीं बोलती, इसलिए फैंग वहाँ से चला जाता है। लेकिन वो बार बार वांग को ही याद कर रहा था। अब फैंग वापस बीजिंग आ जाता है। जब फैंग ऑफिस जाता है तो कंपनी के मेंबर्स उस पर गुस्सा होते हैं। फैंग वांग को बहुत कॉल करता है, मैसेज करता है लेकिन वो कोई रिस्पॉन्स नहीं करती। इसके बाद हमें दस दिन बाद का समय दिखाया जाता है। फैंग ऑफिस में अपना काम खत्म करने के बाद बाहर जाता है और एक जगह बैठ जाता है और वो बुक निकालता है जो वांग ने टीम लीडर को भेजी थी। वांग उसे खोलता है, उस बुक की आखिरी कहानी पढ़ता है, एक ऐसी लड़की की कहानी जो बचपन से स्ट्रांग थी लेकिन उसका हस्बैंड उसे रोज मारा करता था, लेकिन उसने बॉक्सिंग सीखी सिर्फ अपने पति से बदला लेने के लिए। फैंग को यहाँ वांग की सभी कहानियों में कुछ न कुछ तो अजीब लगता है। फिर वो वांग के बारे में सोचता है और जाने लगता है। तभी उसे एक कॉल आता है, उसका कोई पार्सल आया था। दरअसल ये वांग ने भेजा था। फैंग सोचता है कि वो उसके कॉल का जवाब नहीं दे रही, मैसेज का रिप्लाई नहीं दे रही, वो आखिर क्या करना चाहती है। वहीं दूसरी तरफ हम वांग को देखते हैं जो अपने आंटी के साथ ड्रिंक कर रही थी, जहां उसकी आंटी फैंग को फोन करने को जाती है तो वांग उन्हें मना कर देती है। फैंग उस पार्सल को अभी तक देख ही रहा था पर वो उसे नहीं खोलता। वांग अपनी आंटी को बता रही थी कि जब वो पहली बार फैंग से मिली तो वो बहुत अजीब था, लेकिन उसने कभी भी किसी चीज के लिए मना नहीं किया, वो हर किसी की मदद करता है। वहीं फैंग के बहुत ज्यादा सोचने के बाद वांग के पार्सल को खोल देता है और उसमें एक बुक थी जिसकी राइटर वांग सी वेन थी। फैंग कहता है अब ये वांग सी वेन कौन है। इसके बाद वो बुक पढ़ता है और सोचने लगता है उन कैरेक्टर्स के बारे में जो वांग की कहानियों में थी। वांग उससे परेशान होता है कि यही कैरेक्टर्स ही क्यों, इसलिए फैंग अपने टीम लीडर को कॉल करता है और पूछता है कि वांग सी वैन कौन है, लेकिन उसका लीडर कहता है कि कल बात करते हैं। अगले दिन जब फैंग ऑफिस जाता है तो उसे पता चलता है कि वांग सी वैन ही वांग पुटाऊ है और ये भी कि जो भी कैरेक्टर्स उसने इस्तेमाल किए हैं अपनी कहानियों में वो और कोई नहीं उसी की कंपनी के मेंबर्स के नाम है। इसके बाद टीम लीडर फैंग को वांग की पास्ट लाइफ के बारे में बताता है कि कैसे वो एक आदमी से मिली थी जो बहुत अमीर था, वो उसे बहुत महंगी चीजें दिया करता था। वांग ने उससे शादी कर ली, लेकिन शादी के बाद सब बदल गया क्योंकि अब वही आदमी उसे जानवरों की तरह मारने लगा। और जब वांग वो उसे नहीं लिखने देता था, टीम लीडर ने वांग से कहा कि वो पुलिस को बता सकते हैं, लेकिन वांग ने मना कर दिया था। वांग एक नई जिंदगी चाहती थी, इसलिए उसने उस दिन से अपना नाम बदल लिया और अपने हस्बैंड को डिवोर्स दे दिया। फैंग ये सुनने के बाद पूछता है उसके पति का क्या हुआ। वो कहता है उन्हें नहीं पता और ये भी बताते हैं कि वांग कभी भी एक जगह नहीं रहती, वो घूमती रहती है। फैंग अब उससे मिलना चाहता था, इसलिए टीम मेंबर्स बताते हैं कि एक ही लड़की उससे वांग का एड्रेस बता सकती है, वो है लुआन। इसलिए फैंग जल्दी से लुआन के पास जाता है जो इस समय एक मदर थी। वो बताती है कि वो एक टाइम पर डायरेक्टर हुआ करती थी। फैंग बताता है कि वो वांग का एडिटर है। तभी लुआन को किसी का कॉल आता है, इसलिए उसे बाहर जाना पड़ता है। लुआन कहती है वो जल्दी वापस आ जाएगी। इतने में वो उसके बच्चे को देख ले। अब फैंग उस बच्चे के साथ उस रूम में होता है और ये बच्चा बहुत ज्यादा बदमाश बच्चा था, जिससे फैंग काफी परेशान होता है कुछ ही समय में और फैंग से उसके साथ में लंच करने को कहती है, जिसके लिए फैंग मान जाता है। इसके बाद जब फैंग लुआन के साथ लंच करने के लिए जा ही रहा था कि लुआन अपने छोटे बच्चे से कहती है कि वो टॉयलेट का नाटक करे और शोर मचाए। उसका बच्चा वैसा ही करता है और लुआन फैंग को एक बॉक्स देती है और वहाँ से चली जाती है। दरअसल ऐसा करने के लिए लुआन को वांग ने ही कहा था। फैंग बहुत देर तक लुआन का वेट करता है। दूसरी तरफ जब वांग मार्केट में जाती है तो उसे फैंग की बहुत याद आती है। तभी उसे वहाँ उसका एक्स हस्बैंड दिखता है जो वांग को बताता है कि वो पहले से काफी बदल गया है। वांग उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देती और घर वापस आ जाती है। घर आने पर वो अपनी आंटी को ये सब बताती है। वहीं लुआन वांग को बताती भी है कि वो उसी जगह अभी तक उसका वेट कर रहा है, लेकिन वांग को कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। वहीं फैंग को अब बहुत गुस्सा आ रहा था और वो उस बॉक्स को फेंक देता है जिसमें उसे एक कपड़ा और एक समुंदर की पिक्चर मिलती है जिस पर लिखा था कि अगर तुम तैयार हो तो मेरे पास आ जाओ। और फैंग सोचता है कि वांग हमेशा उसी का इंतजार कर रही थी, बस वही उसे समझ नहीं पाया। फैंग बिना कुछ सोचे वांग से मिलने के लिए निकल जाता है। वो बहुत भागता है। इसके बाद हमें कुछ दिनों के बाद का समय दिखाया जाता है जहां वांग फैंग के बारे में ही सोच रही थी कि वो अभी तक क्यों नहीं आया। वहीं फैंग कार के पास पहुंच जाता है और वांग से मिलने के लिए निकल जाता है। अभी फैंग को किनघाई पहुंचने के लिए 2700 किलोमीटर का सफर तय करना था, लेकिन फैंग वहां जाने से पहले अपने दोस्त हेवाई के घर जाता है और हेवाई के मॉम डैड को बताता है कि हेवाई लास्ट टाइम उसके पास आया था जब उसे उसके मॉम डैड ने बहुत डांटा था, इसलिए वो उस दिन हेवाई के साथ नहीं गया। अगर गया होता तो वो साथ में बहुत मजे करते, घूमते।
खाते, बाइसाइकिलिंग करते। इसके बाद वो सभी खाना खाते हैं। जब फैंग वहाँ से जा रहा होता है तो वो उन्हीं रास्तों को देखता है जहाँ से वो कभी साथ जाया करते थे और फिर वांग से मिलने के लिए किनघाई के लिए निकल जाता है। दूसरी तरफ वांग भी उसी का इंतजार कर रही थी। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन जब वांग अपनी आंटी के साथ रूम में थी तो उसे बाहर से किसी की आवाज आती है और जब वो बाहर जाती है तो उसे बाहर फैंग दिखता है। वांग फैंग से कुछ कहती उससे पहले ही फैंग उससे गुस्से में कहता है कि वो उसकी कॉल्स और मैसेज का रिप्लाई क्यों नहीं दे रही थी। वांग कहती है ऐसा क्यों कर रहे हो? फैंग कहता है वो भी उससे इसी तरह से पेश आती थी। फैंग उससे गुस्से में कहता है कि वो फ्यूचर में कहीं भी जाए लेकिन उसे जरूर बताए। वांग कहती है मैं ऐसा क्यों करूं? वो कहती है उसे बस कहानी ही बतानी है। फैंग उससे कहता है कहानी जरूरी नहीं है। यही बात आखिरी बार वांग ने पूछी थी और वो गुस्सा हो गई थी। फैंग ये कहकर चुप हो जाता है और वांग को गले लगा लेता है और कहता है कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। तभी वहाँ वांग की आंटी आ जाती है और दोनों दूर हो जाते हैं। फैंग अपना सामान लेने चला जाता है और वांग रूम में जाकर तैयार होने लगती है और जब वांग नीचे आती है तो फैंग उसे देखता ही रह जाता है और वांग की आंटी वहाँ से चली जाती है। इसके बाद हम दोनों को साथ में देखते हैं जहाँ दोनों फुलझड़ियाँ जला रहे होते हैं। यहाँ फैंग वांग से बहुत कुछ पूछता है लेकिन वांग उसे बार बार ओ ओ में जवाब देती है। तो फैंग कहता है आगे से वो ऐसा ना कहे। फिर वांग फैंग का हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि उसे उसकी फिक्र है। फैंग कहता है फिक्र थी तो उसने उसके साथ ऐसा क्यों किया? वो कहती है कि वो उसे बार बार स्क्रिप्ट के लिए कह रहा था। फैंग कहता है स्क्रिप्ट जरूरी नहीं है। वांग ये सुनकर बहुत खुश होती है और चिल्लाने लगती है। फैंग को कंपनी से कॉल आता है। टीम लीडर पूछता है कि वांग मिली, जिस पर वांग फोन लेकर खुद कहती है कि वो थक गई है। ये सुनकर टीम लीडर फोन कट कर देता है। फिर फैंग वांग को स्विमिंग पूल में ले जाता है और दोनों किस करने लगते हैं। अगली मॉर्निंग जब दोनों ब्रेकफास्ट कर रहे थे तो दूर बैठी वांग की आंटी उन्हें देख रही थी क्योंकि वो दोनों बैठे बैठे अजीब अजीब हरकतें कर रहे थे। वांग की आंटी उनके पास जाती है और कहती है जल्दी ब्रेकफास्ट करो, वांग के डैड के पास भी जाना है। इसके बाद बाहर कोई आता है तो आंटी बाहर चली जाती है और देखती है वहाँ वांग का एक्स हस्बैंड आया था। तभी वहाँ वांग भी आ जाती है और उससे कहती है उसे क्या चाहिए। वो कहता है कि वो बस उससे बात करना चाहता है, इसलिए वो वांग को उसके अपार्टमेंट में बुलाता है। वहीं आंटी जाकर फैंग को बाहर आने से रोकती है, ये कहकर कि बाहर कुछ हो रहा है, इसलिए वो वांग से बात कर रहे हैं। वांग अपने एक्स हस्बैंड से कह देती है कि वो आ जाएगी और फैंग के पास वापस आकर वो कहती है कि उसे कुछ काम आ गया है, इसलिए वो निकल जाए, वो आ जाएगी। फैंग कहता है क्या वो फिर से भागना चाहती है? वांग उससे कहती है वो उससे प्यार करती है और वो इस बार नहीं भागेगी। फैंग उसे जल्दी ही वापस आने को कहता है। इसके बाद फैंग वहाँ से चला जाता है। दरअसल फैंग वांग के फादर के पास जा रहा था। हम वांग के फादर को देखते हैं जो कि हॉस्पिटल में थे और काफी खामोश और बीमार लग रहे थे।
तभी फैंग हॉस्पिटल पहुंच जाता है। वांग के फादर से मिलने हॉस्पिटल में जाते ही सबसे पहले डॉक्टर उससे उसके बारे में पूछते हैं तो फैंग उन्हें बताता है कि वो उनकी बेटी का दोस्त है और उसने ही उसे वहाँ भेजा है। जब फैंग वांग के डैड से मिलता है तो वो उससे पूछते हैं कि वो कौन है। फैंग बताता है कि वो उनकी बेटी का दोस्त है, लेकिन वांग के फादर को तो ये भी याद नहीं था उनकी कोई बेटी है। इसके बाद जब दोनों पार्क में थे तो वांग के डैड फैंग से उसकी एज पूछते हैं। फैंग कहता है पच्चीस, लेकिन वांग के डैड उस पर अचानक गुस्सा होते हैं तो फैंग कहता है वो अठारह साल का है, तो वो रुक जाते हैं। फिर वांग के फादर कहते हैं वो अठारह का लगता नहीं है। फैंग बस उन्हें देख ही रहा था। इसके बाद वो कहते हैं कि उन्हें उसकी बेटी से मिलना है और बाहर जाना है, तो फैंग उन्हें वहाँ से भगाकर बाहर ले जाने लगता है, लेकिन उन्हें दूर खड़ा डॉक्टर देख लेता है और वो अपने सीनियर को बताता है। सीनियर फैंग को कॉल करके कहता है कि तुम एक बीमार आदमी को हॉस्पिटल से भगाकर क्यों लेकर जा रहे हो। फैंग डॉक्टर से कहता है कि वो बस उसे एक दिन का वक्त दे दे, वो कल उन्हें वापस ले आएगा, इसलिए डॉक्टर मान जाता है। अब घर वापस आने पर वांग के पिता हर चीज को देखने लगते हैं और उन्हें अपनी बेटी के लिए खाना बनाना था, लेकिन फ्रिज में कोई सामान नहीं था, इसलिए फैंग ऑर्डर कर देता है और फिर दोनों साथ मिलकर खाना बनाते हैं और बातें करते हैं। इसके बाद जब वो टेबल पर बैठे थे तो वांग के डैड मिस्टर वांग बताते हैं कि जब उनकी बेटी छोटी थी तो उसका खिलौना गुम होने पर उन्होंने उसके लिए एक जाल बनाया था जिसमें वो अपने खिलौने रख सके। फिर फैंग वांग को मैसेज करता है और कहता है कि वो उसके डैड के साथ है तो वो जल्दी आ जाए। वहीं दूसरी तरफ हम वांग को देखते हैं जो फैंग को याद कर रही थी। फिर वो तैयार होकर अपने एक्स हस्बैंड के पास जाती है ताकि वो आज उसके साथ सभी चीजें खत्म कर दे। वांग वहाँ पहुँचती है और दोनों एक टेबल पर बैठकर खाना खाते हैं, लेकिन उसके एक्स हस्बैंड ने ड्रिंक में कुछ मिलाया था क्योंकि जब वांग खड़ी होती है तो उसे चक्कर आने लगते हैं और फिर उसका एक्स हस्बैंड उसे पकड़ लेता है। वांग बचते हुए उसे चाकू मार देती है, लेकिन अब उसके एक्स हस्बैंड को गुस्सा आ जाता है और वो वांग को जोर से मारता है। और फिर यहाँ हमें वांग के कुछ फ्लैशबैक देखने को मिलते हैं जहाँ हम देखते हैं कि वांग के डैड ये नहीं चाहते थे कि वांग की शादी इस आदमी से हो, लेकिन वांग अपने डैड की बात नहीं सुनती, बल्कि वो तो अपने डैड को ही उल्टा बोलने लगती है कि उसका उनसे रिश्ता ही क्या है क्योंकि वो तो उससे मिलने भी नहीं आते थे। जिस पर उसके डैड कहते हैं कि फिर वो उनके पास क्यों आई। इसके बाद वांग ने इस आदमी से शादी कर ली थी। अब जब वांग को होश आता है तो वो खुद को वेडिंग ड्रेस में देखती है और उसके हाथ रस्सी से बंधे हुए थे। यहाँ वांग को अपनी डैड की जाल बनाने वाली बात याद आती है जहाँ उसके डैड ने उसे रस्सी खोलना भी सिखाया था। तभी वहाँ उसका एक्स हस्बैंड आ जाता है और वो वांग के करीब जाता है। तभी वांग उसके पैर में चाकू मार देती है और अपना फोन लेकर वहाँ से भाग जाती है। वहीं फैंग बार बार उसे कॉल कर रहा था और वांग भागती हुई अपने डैड को ही याद कर रही थी। जब वो घर पहुँचती है और जैसे ही फैंग उसे देखता है तो गले से लगा लेता है। इसके बाद वांग अपने डैड को देखती है जो कि सो रहे थे। उन्हें देखकर वांग बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है।
फिर वांग और फैंग दोनों छत पर जाते हैं, जहां फैंग वांग को लगी चोट को ही देख रहा था कि वहां वांग के डैड आ जाते हैं और वो गलत समझकर फैंग को मारने लगते हैं और जैसे ही वांग को देखते हैं तो वो खुश हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ वांग का एक्स हस्बैंड एक दुकान से फ्यूल खरीदता है। हम वांग को देखते हैं जो अपने डैड के सामने बैठी थी और उसके डैड उससे पूछते हैं कि वो कौन है और उसके घर में क्यों आई है। वांग गुस्से से कहती है कि उन्होंने उसे कॉल क्यों नहीं की। वो दोनों लड़ाई करने लगते हैं। फैंग आकर दोनों को शांत करता है, इसलिए वांग नीचे चली जाती है और जब फैंग उसके पास जाता है तो वांग अपने साथ हुई सारी बातें फैंग को बता देती है कि उसका एक्स हस्बैंड उसके पीछे हाथ धोकर पड़ा है, वो कैसे बचे। फैंग कहता है कि जब तक वो उसके साथ है उसे कुछ नहीं होगा और उसे गले लगा लेता है। वहीं जब मिस्टर वांग बाहर जाते हैं तो नीचे देखते हैं और कहते हैं कि मेरे पैसे कहाँ गए। फिर वो सोचते हैं शायद हॉस्पिटल में रह गए। फिर तीनों साथ बैठकर खाना खाते हैं। इसके बाद दोनों मिस्टर वांग को वापस हॉस्पिटल छोड़ने जाते हैं। जाते हुए वो फैंग से कहते हैं कि वापस जाकर पोक बनाना ना भूले। फैंग कहता है ठीक है। आगे वो कहते हैं कि वो उसकी बेटी से कह दे डैड उसे याद करते हैं। आगे वो कहते हैं कि वो उसकी बेटी से कहे वो साल भर उससे मिलने नहीं आए क्योंकि वो बोट पर काम करके पैसे कमा रहे थे। वो कहते हैं उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की, इसलिए वो उसे नफरत ना करे। इससे वांग बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है। जब मिस्टर वांग अंदर जाते हैं तो वो अपने पैसे अपने पास रखते हैं और तेजी से चिल्लाते हैं। जब डॉक्टर उनके पास जाते हैं तो मिस्टर वांग कहते हैं कि वो अचानक से इतने बूढ़े कैसे हो गए और फिर वो बाहर घूमने के लिए कहते हैं तो डॉक्टर उन्हें बाहर ले जाते हैं, लेकिन मौका देखकर मिस्टर वांग वहाँ से भाग जाते हैं। डॉक्टर ये बात फैंग और वांग को बता देते हैं, इसलिए वो भी उन्हें ढूंढने लगते हैं। हम मिस्टर वांग को उसी शॉप पर देखते हैं जहां वांग का एक्स हस्बैंड भी आया था। वो वहां कुछ खरीदते और वहां से चले जाते हैं। वहीं फैंग और वांग उन्हें हर जगह आवाज लगाकर ढूंढ रहे थे। जब वांग घर देखने आती है तो उसे याद आता है कैसे उसके डैड उसके लिए पैसे टूमट के नीचे रख दिया करते थे और जब वो स्कूल जाती तो वो पैसे ले लिया करती थी और आज भी उन्हें ये याद था, इसलिए उन्होंने वहाँ पैसे रखे। वहीं हम वांग के डैड को देखते हैं जो एक जगह बैठे थे कि तभी वहाँ वांग का एक्स हस्बैंड आ जाता है और वो मिस्टर वांग को जबरदस्ती अपने साथ अपनी कार में ले जाता है। अब कुछ दिन बीत जाते हैं। वांग और फैंग उन्हें हर जगह ढूंढते हैं लेकिन वो कहीं नहीं मिलते। इसके बाद जब फैंग और वांग खाना खा रहे थे तो वांग बहुत ज्यादा दुखी होती है। फिर हमें एक वॉइस ओवर बताती है कि इंसान को हमेशा काल्पनिक कहानियाँ पसंद आती है। फिर हमें वांग की सभी कहानियों की एक एक झलक दिखाई जाती है। इसके बाद वो वॉइस ओवर कहती है कि ये आखिरी कहानी है। फिर हमें वांग के एक्स हस्बैंड को दिखाया जाता है जो पियानो बजा रहा था। फिर हम वांग को देखते हैं जो उसके एक्स हस्बैंड के साथ काफी खुश थी। दरअसल ये सब वांग का एक्स हस्बैंड ही सोच रहा था। तभी मिस्टर वांग को होश आ जाता है जो कि वहीं थे। वांग का एक्स हस्बैंड उन्हें रस्सी से बांध देता है। अब मिस्टर वांग याद करने लगते हैं कि वो कौन है और उन्हें याद आ जाता है कि वो वांग के साथ उनके पास आया था और वांग ने कहा था उसे उससे शादी करनी है, लेकिन मिस्टर वांग ने इस आदमी से कहा था कि अगर उसने उसकी बेटी को तंग किया तो वो उसे जान से मार डालेंगे। वहीं जब फैंग समुद्र किनारे उन्हें ढूंढ रहा था तभी उसे एक मैसेज आता है, किसी ने उसे लोकेशन सेंड करी थी और फैंग उस जगह पहुंच जाता है और ये वही जगह थी जहां वांग के एक्स हस्बैंड यानी लियान वैन कई ने उसके डैड को रखा था। तभी फैंग को एक कमरे में मिस्टर वांग मिल जाते हैं। वो उनकी रस्सी खोल ही रहा था कि तभी वहाँ वांग का एक्स हस्बैंड आ जाता है और दोनों में लड़ाई होती है, जिसमें लियान फैंग के सिर पर एक वाइन की बोतल मार देता है, जिससे फैंग बेहोश हो जाता है और वो फैंग को भी बांध देता है। वहीं वांग की आंटी उसे ज्यादा परेशान होने के लिए मना करती है और कहती है कि पुलिस जल्दी ही उन्हें ढूंढ लेगी। वांग अब अकेले रहना चाहती थी, इसलिए उसकी आंटी वहाँ से चली जाती है। अब वांग अकेली खड़ी थी तो उसे उसके एक्स हस्बैंड का ख्याल आता है और वो भागकर वहाँ जाती है तो उसे वहाँ बहुत तेज गैसोलीन की स्मेल आती है। उसका एक्स हस्बैंड छत से उसे वेडिंग ड्रेस फेंक कर देता है और उसे पहनने को कहता है और उसके साथ डांस करने को कहता है। वहीं वांग की आंटी पुलिस को कॉल कर देती है। वांग ड्रेस पहन लेती है, लेकिन जब वो फैंग को वहाँ देखती है तो उसके पास जाने लगती है, लेकिन उसका एक्स हस्बैंड उसे पीछे की तरफ धक्का दे देता है। वांग उससे कहती है कि वो कभी बदल नहीं सकता। वांग कहती वो उसे कितनी भी बार नीचे गिरा दे वो वापस खड़ी हो जाएगी, लेकिन हार नहीं मानेगी। वहीं फैंग अपनी रस्सी खोलने ही वाला था, लेकिन फैंग कुछ करता उससे पहले ही वांग अपने एक्स हस्बैंड को उठाकर नीचे फेंक देती है। जैसा कि उसने एक कहानी में लिखा था, वो बचपन से ही स्ट्रांग थी और उसने अपने हस्बैंड को मारने के लिए ही फाइट सीखी थी और फैंग ये देखकर हैरान होता है। इसके बाद हम देखते हैं वहाँ पुलिस आ जाती है और वांग के एक्स हस्बैंड को अरेस्ट कर लेती है। इसके बाद एक वॉइस ओवर हमें सभी कहानियों के बारे में फिर से बताती है, जैसे जियून ने अपनी लाइफ में खुश रहना सीख लिया, युवान अब मेहनत करने लगी, वांग की एक नई बुक पब्लिश हो गई, साथ ही जुआन को नई नौकरी मिल गई और वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ खुश रहने लगा। इस तरह सभी कहानियों की हैप्पी एंडिंग हो गई। इसके बाद हम वांग को देखते हैं जो समुद्र किनारे खड़ी थी, तभी उसे फैंग आवाज लगाता है, जिसके साथ मिस्टर वांग भी थे। तीनों एक बोट में बैठते हैं और बीच समुद्र में निकल जाते हैं। अब वांग भी अपने डैड के साथ खुश थी और इसी के साथ ये कहानी यहाँ खत्म हो जाती है।